असलाम अलेकुम आज मुना रही हूँ चावल के आटे के फूल तो उसके लिए यहां पर देखिए मैंने लिया है चावल का आटा वन कप वन कप आपने चावल का आटा लेना है वन ग्लास मैंने चावल का आटा लिया है और यही ग्लास से हमें माप लेके पानी लेना है salt ऐस पर यो टीज जाएगा जबी भी हम फूल या पापड जो भी हम बना दे चकली बना दे तो उसमें salt थोड़ा से कम हमें add करना होता है ताकि जब सूप जाता है तो automatically इसमें जो salt है वो ज़ादा हो जाता है यहाँ पर मैंने लिया है half teaspoon zero और यहाँ पर मैंने लिया है one foot teaspoon भूना कोटा मैंने लाल मिर्च लिया हुआ है और यहाँ पर pinch of मैंने मीठा सोड़ा दिया है देखें मैंने जो बरतन में चावल के फूल बनाने है चावल के आटे के फूल वो मैंने बरतन लिया है और यही glass के माप से मैंने एक cup चावल का आटा लिया हुआ है तो मैं इसके अंदर अभी चार glass पानी आट करूँगी चार glass पानी आट करूँगी एक glass मैंने चावल का आटा लिया था तो यह पहला पानी को मैं गैस पर चड़ा दे तो आपी दिखें जो चावल का आटा है उसके अंदर ये जो आदा ग्लास है मैं अभी इसमें डाल दूँगी इसे मेक्स करूँगी अच्छे से इसमें लम्स वगेरा नहीं जमना चाहिए इसे मैं अच्छे से मेक्स करूँगी और फिर बागी का पानी इसमें आड करूँगी ये देखे ये पूरा पानी मैंने इसमे जोब कर नें रख सुआ राखा है और यहां पर मैंने आधा ग्लाश पानी और ए्ट किया हैंश्ट कि 10.5 बिट युल्ध ग्लाश पानी ने हमें 1 जाफ एक ग्लाश पानी में लगा है इससे मैं आच्छ एक मिक्स कर लेन ती ओस है इस अब आटे में मिक्स पानी लगेगा जो चावल का आठा था उसने मैंने 2 ग्लास पानी आड़ किया था यह देखें बैटर कुछ थरीके से होना चाहिए उसकी कंसिस्टन्से आप देख लेजी इस तरीके से होनी चाहिए अभी पानी यहां पर देखें बॉय हो रहा है तो अभी हम यह जो बैटर है लाल मेर्च भी ऐड़ कर सकते हो और मैं एड़ करूंगी वो इसलिए क्योंकि पापड जो है हमारे वाइट ही होना चाहिए अगर आप अभी डाल दोगे तो पीले-पीले से हो जाएंगे पापड एक अपने एक हाथ से आपने जो बैटर है इसको डालना है और दूसरे हाथ से आपने चलाते वे ही इसको पकाना है अभी आपने हाथ बिल्कुल भी नहीं रोटना है आपने जो पूरा पापड बनने तक आपने बस हाथ चलाते वे ही मतलब कि इसे स्टर करते वे ही आपने कुक कर लेना है लो टू मीडियम फ्लेम पे ही आपने कुक करना है वरना यह हो कि जो चावल है वो कच्छे रह जाएंगे जो चावल का आठा है यह थिक हो जाएगा लेकिन यह कच्छा रहेगा कि पापड फिर फुलेंगे नहीं तो आपने लो टू मिडियम फ्लेम पे ही इसे अच्छे से कुट कर लेना है जब तक गाडा नया हो जा थिक ना हो जाए ट्र थिक होना स्टार्ट हुआ है तो अभी हमें और इसे पाच मिनट पकाना है मतलब कि हमें टोटल इसे दस मिनट पकाना है तो अभी मैं और इसे पाच मिनट और पका लेती हूँ अब मैं आपको बताती हूँ कि इसका साइन गया होता है चेक करने का की पक चुका है तो आपने इसको चलाते हुए ही इसको पकाना है तो आपके उपर यह जो छीटे है यह उपर उपर इसे आने लगेगे तो आपने वुड़न स्पून लंबा लीजिए गा मैंने बढ़िये की रेसेपी भी आप लोगों के साथ में शेयर किये है मुर्कुल जिसे कहते है है थैदराबादी मुर्कुल उसकी भी रेसेपी मैंन यही मैटड से पकाया है सबसे पहले आपको यह जो बैटर है कि गाड़ा हो जाएगा यह इसका साइन है सेकेंड साइन कि यह इस तरीके से उड़ने लगेगा जब यह उड़ने लगे तो आप समझ दीजे कि अच्छे से उख हो जुका है और तीसरा साइन में बता दू यह तो ट्रांस्पारेंट दिखने लगेगा यह देखें आप इस तरीके से यह करोगे तो देखें यह आपको यह एक साथ मिलेगा नहीं जॉइन होगा तो इट मींस कि बहुत यह अच्छे से पक चुका है अब मैं इसके अंदर यह जो मैंने मीठा सोडा और लाल मिर्च लिया इससे मैं अभी कवर कर दूंगी और आदे खंटे के लिए से छोड़ दूंगी थंडा होने के लिए आपे देखें मैंने एक बड़ा सा थाला ले लिया है उसके अंदर मैं थोड़ा सा ओली इसमें लगा दूंगी अच्छा मैं फैन के नीचे सुखा रही हूं तो मुझे द अधर भी आप यह कर सकते हों तो यहां पर दिखिए यह जो मैं चावल के फूल बनाने वाली हूं यह देखे थंडा होने के बाद में कुछ इस तरीके से दिखना है कि देखे एक दम ठेक हो जाता है अभी यह मतलब गुनगुना सा है एक दम भी गरम निये गुनगुना है और यह अभी गाड़ा हो चुका है तो अब मैं क्या करूंगी इसमें से निकालूंगी और यहां पर यह देखे इस तरीके से आपने छोटे-छोटे से यह देखे इस तरीके से दाल देना है यह देखे कुछ इस तरीके से इसके मैं सारे फूल बना दूंगी तो अब जो जो पूल आटे के फूल अब मैं इसे 3-4 दिन इसको हवा में सुका कर अगर आप दूप में सुका रहे हैं तो आपका दो दिन में सुक जाएगा लेकिन मैं हवा में फैन के हवा में सुका रही हूँ तो मुझे इसे 3-4 दिन लग जाएगा तीन से 4 दिन के बाद मैं आपको बताती हूँ चावल क कचरी चावल के फूल दे के बनके तयार उचुके है, इसको मुझे चाटीन लगी है, चार दिन में अच्छे से सूप चुके है और बहुत ईजी लिनिकल जाते हैं, तो चलिए इससे मैं फ्राइ करके आपको दिखाते हूं और मैं बतादू आप इसको एक बार बनाओ और साल भर आम इसको स्टूर करके खा सकते हो, तो चलिए, अभी मैं इसको फ्राइ करके आपको दिखाते हूं देखिए, जो चाबल की कच्री या चाबल के फूल जिसे कहते हैं, उसे फ्राइ करने कि लिए आपने तेल गरम रखना है और इए कैसे स्टाइज में अच्छे से डबल हो चुथी है तो अभी मैं से निकाल लेती हूं इसी हमें लाल नहीं करना है जलाना नहीं है बिल्कुल भी तो ऐसे ही मैं सारे फ्राइ कर लेती हो एंदर फिरा पॉरी पहुंगी यहां पर देखे चावल की कच्री या चावल के फूर देखे बनकर तयार है, तो चलिए अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिगा शेर कीजिगा और मेरे चानल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिगा, यह देखे इसे मैं आपको तोड़के भी दिख तोड़के दिखा देती हूं यह देखें बहुत अच्छ से तूट रही है